मुझे ना फ्रैंकी खाना बहुत ज़्यादा पसंद है, लेकिन ना मुझे आजकल बाहर का खाना मना कर दिया है डॉक्टर ने। तो मैंने सोचा कि अब घर में तो बना के खा ही सकते हैं ना, मैं इसे खाए बिना नहीं रह पाऊँगी, कम से कम वीक में मैं एक बार खाती हूँ इसे। तो मैंने अपने घर पे ही एक हेल्दी वर्जन ट्राई किया। सबसे पहले पुदीना और हरा धनिया का मैंने चटनी बना लिया, लहसुन अदरक मिर्च डाल के सिंपल सा उसमें दही मिक्स कर देंगे और एक चटनी तैयार कर लेंगे। अब थोड़े से तेल में हरी मिर्च, लहसुन, प्याज और जो भी आप सब्जी डालना चाहो, गाजर जैसे मैंने यहाँ पे शिमला मिर्च और टमाटर डाला है। नमक डालेंगे, लाल मिर्च, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर, चाट मसाला या आमचूर पाउडर और हम थोड़ा सा डालेंगे गरम मसाला। अब दो तीन मिनट के लिए इसे कुक करना है और इसके बाद बॉयल यहाँ पे मैंने चना डाला है, काबुली चना, और इसे हम ढक करके तीन चार मिनट के लिए पकाएंगे। अब ये ना सॉफ्ट हो जाएगा तो इसे ऐसे भी आप रख सकते हो, लेकिन मैं इसे क्या कि मैश कर दिया मैंने। मैश करने के बाद इसे हम उतार लेंगे और फिर यहाँ पे थोड़े से वेजिटेबल्स को मैंने काट लिया है, जिसमें शिमला मिर्च, कुकुम्बर, प्याज, टमाटर है। इस पे मैंने थोड़ा सा चटनी डाला, लाल मिर्च और चाट मसाला मिक्स करके साइड में रखा। फिर एक लेना है रोटी, जो हम नॉर्मल घर में गेहूं का बनाते हैं, उसे हल्के तेल में दोनों साइड सेक लेना है। अब एक साइड लगाएंगे हम चटनी जो हमने बनाया है, उसके ऊपर चने वाला मसाला, फिर उसके ऊपर थोड़ा सा वेजिटेबल डालेंगे जो हमने बनाया था, और फिर से थोड़ा मैंने चटनी डाला है, चाट मसाला, नींबू का रस, ये सब डाल के हमें ये रैप तैयार करना है। अब यहाँ पे मैंने लिया है ऑडी यूनी रैप का पेपर फॉइल, और ये आप खाने को तो बहुत प्यार से बनाते हो तो उसे पैक करने में भी तो प्यार दिखाना चाहिए ना। तो यूनी रैप का पेपर बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट है, ये पेपर मल्टीपर्पज़ है और सबसे बेस्ट ये स्कूल ऑफिस लंच पैकिंग के लिए है। इसमें जो खाना होता है वो बहुत देर तक फ्रेश और हेल्दी रहता है। ये जो है वो नॉन स्टिक है और बिल्कुल हार्मफुल मटेरियल, केमिकल कुछ भी नहीं है, इको फ्रेंडली और बायोडिग्रेडेबल है। तो ये प्रोडक्ट मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। तो ये देखिए मेरा हेल्दी रैप तैयार हो गया। अब मैं इसे चले खाने।